असलाम वालेकुम वेलकम टू हतीम टेक नियूस मैं हूँ अब्दुलमतीन और आज की इस वीडियो में डिटेल कंपेरेजन करेंगे वीवो वी 17 का ओपो री नो टू एफ के साथ क्यूंकर दोनों डिवाइस सेम प्राइस के अंदर आती है वीवो वी 17 की प्राइस भी 60,000 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर प्राइस के लिए ताकि इसी तरह की मजीब वीडियो से अपडेट रह सके है अ कि स्टार्ट करते हैं डिटेल कंपेरिजन और सबसे बिले बात करते हैं दोनों डिवैसे की डिस्प्लेइब बिल्कॉलिटी और डिजाइन की यहां पर सबसेब्स डिस्प्ले हम देखते हैं डिस्प्लेइब दिस्प्ले दिस्प्लेइब दिस्प्लेइब लुटेफ्फ पर गया है और अपर स्मॉल पंच के अंदर कम लागया है और इसके लावा बैजलेस डिस्प्ले है यह भी चिन अगर देखें दोनों डिवाइस की तो चिन यहाँ पर OPPO Reno 2F के अदर थोड़ी सी बड़ी है और Vivo V17 की चिन थोड़ी छोटी है इसके मुकाबले में दोनों डिवाइस बैजलेस है दोनों डिवाइस फुल एच्टी प्लस है और यहाँ पर डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Vivo V17 आता है सुपर अमोलेट डिस्प्ले के साथ तर जो के तारिफ करता है यहां पर विवकाफिस की तारीक करता है पर सुपर अमोलेट डेस्पटाइप然 लगाया है और रीनो। अंदर हमें स्रिफ अमोलेड डिस्प्लेइं मिल रहा है यहां पे सिर्फ अमोलेड डिस्प्लेइं लगा गया है रिजिवर्शन दोने वाइस का सेम होगा 1 080 by 2340 पिक्सल्स का रेजुलेशन होगा लिए बात करें तो विव 17 के दर में डहीं 409 बीपी अएट जबकि यह जबके उप्सक्रीन अब टो एफ के नदर 394 पीप इसे लें जिसे इतना परक नहीं इतना बाफ नहीं 91.3% मिल रहा है वीवी 17 में और 91.1% मिल रहा है उपको रिनो 2F के अंदर जिससे में आपको बदाया है दोरो डिवाइस के चिंद के ना थोड़ा पर फरक है एसपेक रहा है यहाँ पर वीवी 17 में मिलेगा 20x9 का और रिनो 2F के अंदर 19.5x9 रहा है वीवी 17 थोड़ सी लंबी डिवाइस के मुकाबले में बिलकुलिटी की बात करें यहाँ पर हम देखें दोरो डिवाइस की यहाँ पर वीवी 17 आता है प्लास्टिक बिल में प्लास्ट की अनला गेला वाली है फिंद्र लारी अपर विक वाईस प्लाइं तो यहां पर यहां पर व्य के दिशाइब हो यह दोनों के बैक सअध्य आप देखें नहीं नहीं की करण बेख साइड दोनों लोंकि तुक्त है करण इसेदेश्ट पर अभी यह पर चर्व हैं यहाँ करहतbright चाल जाए सब्सक्राइब अच्छा सब्क्राइब मैं आपको यहां पर दसेंग वाइट स्क्रीन और मुझे चाह लग रहे हैं वीव वी 17 के अधर काफी स्टेंटेंग पर दोनो डिवाइस की चिप्सेट के बारे मता देता हूं यहां पर चिप्सेट लगाएगा यह वी 17 के अंदर वो Snapdragon 675 की चिपसेट मिलेगी Snapdragon 675 यहां पर Reno 2F के अनरज़ों में चिपसेट मिलने माली है यहां पर Mediatek की Helio P70 की चिपसेट लगाई गई है Mediatek Helio P70 और Snapdragon 675 यहां पर CPU लगाए गया है दोनों इसे के अंदर 2GHz का Octocode CPU मिलेगा Vivo ZV17 में और 2.1GHz का Octocode CPU मिलेगा Oppo Reno 2F के अंदर GPU अगर देखें तो Vivo V17 में Andino 612 का GPU लगाया गया है जबकि Oppo Reno 2F के अंदर Mali G72 MP3 का GPU लगाया गया है RAM और ROM की वेरेंट के बात करें तो दोनों डिवाइस की RAM यहां पर 8GB के में मिलेगी Vivo V17 भी 8GB RAM में आता है और Oppo Reno 2F भी 8GB RAM में आता है लेकिन यहां पर storage के अंदर हमें फरक मिलने वाला है 256GB के storage हमें मिलता है Vivo V17 में और 128GB के storage हमें मिलता है Oppo Reno 2F में storage के अंदर फरक होगा same price के अंदर यहां पर 256GB storage के अलावा dedicated memory card के slot में मिल रही है 3 card slot लगाई गई है Vivo V17 में जबके Oppo Reno 2F में storage में 128GB है उसके इलावा यहां पर hybrid card slot मिल रही है ज्यातों दो SIM लगा ले या एक memory card लगाएंगे तो दूसरी SIM में लगा सकते एक SIM लगाएंगे तो Vivo V17 256GB का storage भी दे रहा है उसके साथ 3 card slot भी दे रहा है memory card का option भी दे रहा है operating system की बात करें तो दो डिवाइस आउट दो बॉक्स android 9 5 पे आती है और operating system अगर front touch operating system इनकी अपने operating system की बात करें तो Vivo में front touch operating system 9.2 हमें मिल रहा है अभी तक 7 पाके सब्सक्राइब लाउंज नहीं हुआ और operating system 6.1 हमें मिलेगा यहां पर दो नहीं बात कर लिए हमने इसी तरह बैटरी की बात करें तो यहां पर Vivo V17 में 4500 बैटरी मिलेगी जबके ऊपर रिणो 2F के अंदर 4000 बैटरी मिल रही है दोरी वैसे टाइप सी के हमें साथ मिलती है और यहां पर फास्ट चारजिंग मिलने वाली है और यहां पर हमें आटरी में जनर्फ चारजिंग करेंगे अब यहां अगर सेंसर की बात करें तो फिंगर पर इसकर दोनों डिवैसिस नंस नंदर इन डिस्पें लगाए गया है वीवो वी 17 में भी और उपो रिटू एफ में भी फेस अनलोग की फैसिलिटी दोनों डिवैसे के अंदर मिलेगी जरॉसको आप दोनों डिवैसे के अंदर मिलेगा अब यहां पर परफॉर्मेस अब रिसकर ली लेकिन एक चीज़ बिसकर दी है वह है बैंचमार्क स्कोर्स य यह आप दिसकते हैं बैंचमार्क स्कोर्स के अंदर फरक कितना है वीवो वी 17 का स्कोर है डवल डू सिक्स एट सेवन सेख्स जबके ओपो रिनो 2F का स्कोर आप दिसकते हैं वन नाइन थ्री नाइन डबल फाइव तो बहुत जारा आ गए है वीवी 17 उसके आगे मुकाबले में दोनी वैसितं की सेब扮रेंश हैं और सेंट हैंते फरकर कितना मिलेंगा दोनी वैसिस की परफरमCo में कितना फरक होगा अब अगर यहां पर बात करूं में कैमरास की दो डिए क्योंकर ऊपो रिनोडो 2F को कैमरे के नहीं जाना जátा है तो यहां किया हैं था साट करते हैं बैक साइट पर दोनों डिवाइस के कार्ट में मिलेगा में और बीबिशन में और निवाइसेंटीन में एड़ाइड लावाइड लावड में लगा देप्सर मिलेगा इसी तरह रिनौ तुए अधर पी एड लगा लगाए गया है इसी तरह फरन पर वीओ वी 17 जब के अंदर 16 मेगा पिसल का सेल्फी के मिल रहा है तो यहां पर वी 17 आगे हो गया 32 मेगा पिसल के साथ जबके बैक साथ यह दोनों निवेस के सहीव है करने आपको कुछ पिक्टर करता हूं किस डिवेस का अच्छा है जादा और दोड़ों डिवैसिस के फरंट गैम में और बैक कैमरा से लिए की पिक्चर सेयर करता हूँ तो यह था डिटेल कंपेरिजन वीवो वी 17 का ओपो रिनो टू एफ के साथ यहां पर आपको खिलियर होगे जोंगी सारी चीज़ है कि अगर आप अंडर 60,000 रुपीज को डिवाइस करना चाहते हैं वीवो या ओपो की तरफ से तो आपको की आपके पास ऑप्शन खिलियर हो होगा वीवो वी 17 या रिनो टू एफ के दर्मियान से कौन से डिवाइस बाइस करेंगे यहां पर हमने जब डिस्प्ले डिजाइन और बिल्कु रडी के बात करी तो वहां पर वीवो वी 17 बाजे तोर पर आगे रहा सुपर अमॉलेंड डिस्प्ले के साथ और कौनिंग और लग लाज से की प्रोटेक्शन के साथ यहां पर काफी अच्छे लगे बैटनेस काफी अच्छी थी उसके मुकाबले में यहां पर डिस्प्ले में मिझे वीवी 17 जार अच्छा लगा विद्वार परफॉम्स चेक तो परफॉम्स में बैंचमार्क एसको उसमें बिलकुल प यहां पर बैटरी की चार्जिंग में बैटरी के सब्सक्राइब यहां पर मैं आपको कर सकता होंगे वीवी 17 को आप इस प्राइज के दर्बाय कर सकते हैं आप क्या रहा है करें वीडियो को लाइक करें अगरा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अल्लाहाफिस